नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आज का हमारा टॉपिक है, क्या भाग्य बदल सकता है या भाग्य को कैसे बदलें? लेकिन पुरानी कहावत है, किस्मत के लिखे को बदला नहीं जा सकता, मनुष्य अपने भाग्य को बदल नहीं सकता है। बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो कि लोग कहते आ रहे हैं, जो लिखा है वो तो होके ही रहेगा। युग पुरुष पंडित श्री राम शर्मा आचार्य, युग ऋषि जिसे कहा जाता है, ने कहा है मनुष्य अपने भाग्य का निर्माता है। फिर से सुन लें, मनुष्य अपने भाग्य का निर्माता है। ये सत्य है कि मनुष्य अपने भाग्य का निर्माता है। मनुष्य अगर पुरुषार्थ करे तो वो अपने भाग्य रेखा को बदल सकता है, लेकिन रातों रात कुछ नहीं बदलती, इस बात को ध्यान रखना होगा। कोई मेहनत करता है, बहुत मेहनत करता है, पर रातों रात वो बहुत अमीर नहीं हो सकता। अगर वो छोटे स्तर पे काम करता है, मजदूरी करता है, तो वो रातों रात बदलाव नहीं आ सकता। इस बात को ध्यान रखना चाहिए। आपको पुरुषार्थ करना होगा, पुरुषार्थ करना होगा, आपको मेहनत करना होगा, सच्चे लगन से, मन से करना होगा। आलस्य में पड़े रहना या कोई आके मुझे हेल्प करेगा, कोई किसी की सहारा चाहिए, इन सब बातों को मन से निकालना होगा। पहले भी कहा है कि भाई इंसान का बायां हाथ जो होता है, लेफ्ट हैंड, वो अगले पिछले जन्म में किए गए कार्य को दिखलाता है और दाहिना हाथ आज जो आप कार्य कर रहे हैं उसके अनुसार बदलता है। आपने भी देखा होगा कि आपकी हथेली आज से 10 साल पूर्व कुछ रेखाएं नहीं थी, कुछ रेखाएं नई आ गई है, या कुछ रेखाएं कम थी, कुछ रेखाएं ज़्यादा आ गई है। इस प्रकार की अक्सर देखने में मिलता है। ये सच्चाई है कि मनुष्य अपने भाग्य को चाहे। कोई बच्चा स्कूल जाता है, बहुत तेज़ है पढ़ने में, फर्स्ट क्लास आता है, फर्स्ट डिवीज़न आता है, तो पढ़ने की विद्या, मार्क्स लाने की विद्या अलग होती है और कार्य करने की विद्या अलग होती है। कोई ज़रूरी नहीं है वो वही स्टूडेंट पास होने के बाद में बड़ा बिजनेसमैन बनेगा, ये कहीं सच्चाई नहीं है। वो पढ़ने की कला जानता है, पढ़ने की विद्या जानता है, लेकिन कोई बिजनेस की कला जान गया है, अन्य कला जान गया है, वह आगे बढ़ सकता है। कोई आज बड़ा व्यापारी है, बड़ा बिजनेसमैन है, आपने देखा होगा, तो लेकिन उसके पीछे का कार्य, उसके मेहनत को समझिए तो समझ में आता है कि पुरुषार्थ क्या चीज़ है, मेहनत क्या चीज़ है। लोग यहाँ वहाँ ज्योतिषी पंडित के पास, जादू वाले के पास जाते हैं, लेकिन उससे क्या होगा? कोई रोगी को डॉक्टर अगर परहेज बता देता है, वो परहेज ही ना करे तो क्या वो ठीक हो सकेगा? नहीं ना। ये बस ऐसी ही बात है कि आप चाहते हैं कि आपका भाग्य बदल जाए, इतना ऐसा नहीं, ऐसे नहीं बदलेगा। कुछ लोग चाहते हैं कि कोई जादू का कोई तंत्र मंत्र दे दें, कोई जादू वाले को खोजते हैं कि कुछ ऐसा चीज़ दे दे, कुछ ऐसा यंत्र दे दे कि मैं रातों रात अपनी किस्मत बदल लूँ। ऐसा नहीं होता है। वो समय कुछ और था, उस समय पहुँचे हुए ऋषि मुनि महात्मा कुछ और थे। वो जो उनके पास सिद्धि हुआ करती थी, उनके पास कुछ ऐसे चीज़ थे जो वो लोगों को दे देते थे तो वो कार्य करता था, लोगों की आर्थिक स्थिति अच्छी हो जाती थी, बिजनेस चलने लगते थे। आज वो समय नहीं रहा। आज प्रसिद्धि वाले लोग बहुत कम हैं। जैसा कि हमने बताया है कि ये दाहिना हाथ अपने शास्त्र में भी लिखा गया है कि दाहिना हाथ ये आज के कर्म को दिखलाता है। आज के कर्म के अनुसार इसमें रेखा बनी हुई है। आपने देखा होगा, अगर ये आपकी भाग्य रेखा इस प्रकार से टूटी टूटी हुई है, आप अगर सच्चे मन और तन से धन से में कार्य करना और मन को अस्थिर करके कार्य में लग जाएं तो ये रेखाएं आपकी धीरे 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 ये स्पष्ट हो जाएगी। ये सच्चाई है, ऐसा होता है। ये रेखाएं धीरे धीरे आपकी लंबी हो जाएगी। ये अक्सर देखा गया है। तो फिर ये आपके कार्य के अनुसार रेखाएं बदलती है। पाँच साल दस साल में इंसान के हाथों की रेखाएं काफ़ी बदल जाती है। आपको सिर्फ ज़रूरत है कर्म करने की, कर्म को कीजिए। भाग्य तो है ही, आप किस्मत के लिखे को शत प्रतिशत नहीं बदल सकते, लेकिन बहुत हद तक, बहुत कुछ हद तक आप बदल सकते हैं। कोई अगर गांव में पड़ा रहे, कोई कार्य ही ना करे तो क्या उसके पास पैसे आएंगे? कोई उसको बुला के क्या नौकरी देगा? नहीं ना। ऐसा ही होता है। उसको आगे बढ़ना होगा, उसको कार्य करना होगा, पास के शहर में जाके मेहनत करनी होगी, या स्टूडेंट है तो उसको फॉर्म भरना होगा, आवेदन देना होगा, तो ही उसे सरकारी नौकरी प्राप्त होगी। तो ज़रूरत है आपको आगे आके कार्य करने की, आगे बढ़ के कुछ करने की। जब तक आप आगे बढ़ के अपनी ईमानदारी और सच्चाई के साथ पुरुषार्थ नहीं कीजिएगा, तब तक ऐसे कहीं कुछ नहीं मिलने वाला है। धन कई तरह का होता है। बहुत लोग के पास संतोष नाम का धन होता है, बहुत अच्छी किस्मत है, बहुत अच्छे भाग्य रेखा है, पर वो संतोष रूपी धन से भी खुश रहते हैं। कोई लाख रुपया पाके खुद को सफल बना समझता है, कोई करोड़ों पाके भी सफल नहीं होता। भाग्य इंसान इंसान पर बदल जाते हैं।